नमस्कार, जोहार। अभी मैं बाघमारा विधानसभा में उपस्थित हूँ और बाघमारा विधानसभा पूरे झारखंड में सबसे हॉट सीट माना जाता है, क्योंकि बाघमारा, बेरमो इन जगह में आप देखेंगे तो यहीं से आयात निर्यात और झारखंड की पृष्ठभूमि गिनी जाती है, जहां पर कहा जाता है कि काला हीरा पाया जाता है। और यहाँ के वर्तमान जो विधायक थे वो अब सांसद बन गए हैं, तो यहाँ के अब कौन बनेंगे विधायक, इसकी चर्चा बनी है पूरे राज्य भर में। तो आज जानने का प्रयास करते हैं। हमारे साथ भाजपा के बहुत पुराने दौर से जुड़े हुए, संघ से जुड़े हुए रणनीतिकार मौजूद हैं। ये बंगाल, झारखंड से लेकर तमाम जगहों पर प्रभारी के रूप में काम किए, कार्यकर्ता के रूप में काम किए, मेहनत किए और अपने संगठन, अपने पार्टी को मजबूत करने में लगे रहे। लेकिन अब आ गई है बाघमारा की सीट, यहाँ के सिकंदर अब कौन रहेगा, अब यहाँ का कमान कौन संभालेगा, क्योंकि यहाँ के जो कमान संभाले हुए थे माननीय ढुल्लू महतो जी, वो अब सांसद बन गए हैं, वो संसद भवन में दिखेंगे, लेकिन अब विधानसभा में कौन दिखेंगे उसको लेकर चर्चा का विषय बना है। बहुत सारे दावेदार हैं और अपना रायशुमारी में अपनी नाम जा चुकी है, लेकिन जानने का प्रयास करेंगे। इनका भी नाम चर्चा का विषय बना है। कई कार्यकर्ताओं से हमने इस क्षेत्र में मुलाकात की तो इनका भी नाम चर्चा में आया, तो हमने चाहा कि इनसे मुलाकात करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि राजनीति में इनका कितना आ, रहा है, कब से ये रहे हैं और साथ ही साथ संघ में जुड़े हैं, कितने जनसेवा किए हैं। सबसे पहले जोहार।
जोहार, नमस्कार।
श्रोताओं को, जनताओं को दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर क्या कहना चाहेंगे?
समस्त देशवासियों को इस माँ शक्ति का जो पूजा हम लोग उपासक हैं, समस्त देशवासियों को मैं उनका शुभकामनाएं, बधाई और शक्ति का आराधना करें और शक्ति को पूजा करें, उस भाव से, उस कदर से ध्यान दें।
अभी पूजा का माहौल चारों तरफ लगा हुआ है, तमाम पार्टी के बैनर होर्डिंग देख रहे हैं, लेकिन आप क्षेत्र में आए हैं तो आपका उतना जिस तरह से बैनर होर्डिंग नहीं देखा उस तरह से चर्चा बनी थी कि एक हैं जो पूरा पार्टी के लिए मेहनत कर रहे हैं। तो आप ये जनताओं को बता दी दीजिए आज, क्योंकि अभी सामने आ गया है, सबका रायशुमारी में नाम भी चेहरा सामने आ रहा है, ताकि सभी लोगों को पता चले कि आपकी क्या योगदान रही है अपने संगठन के प्रति।
देखिए, हम लोग बालकाल से ही संगठन से हैं,
बालकाल से
स्वयंसेवक रहे हैं। इस क्षेत्र में नवल जी के सानिध्य में मेरे बड़े भाई अजीत कुमार घोष ने संघ का मैंने कार्य को संभाला और विस्तार किए। उनके सानिध्य में हम लोग शाखा में जाते थे और संगठन कार्य को हम लोगों ने हमेशा जमीनी स्तर से देखा कि संगठन कार्य कैसे किया जाता है। ये होर्डिंग, बैनर, ये सब आडंबर है। हम लोग संगठन के जमीनी कार्यकर्ता हैं। हमको मालूम है कि हम लोग के पास मूल मंत्र यही है कि कार्यकर्ता का मतलब हो गया वो कार्य करे, करता हुआ ना दिखे। कार्यकर्ता का मूल मंत्र यही है, वो कार्य करे पर करता हुआ ना दिखे। ये बैनर लगा देना, होर्डिंग लगा देना, वो भी कब? बस सिर्फ चुनावी साल में।
और बाकी के करता बना दिखे, मैंने उनका कार्य आपको दिख जाएगा, पर वो कर रहे हैं।
मतलब कार्य करे, करता हुआ ना दिखे,
अब हम अब हम वो प्रचार कर रहे हैं कि यहाँ पे हम ये फूल बना दे रहे हैं, यहाँ पे ये कर दे रहे हैं, वो नहीं, कार्यकर्ता वो कार्यकर्ता नहीं हुआ, वो नेता हो गया।
उसको प्रचार करना।
और हम लोग कार्यकर्ता थे, हैं और सब दिन रहेंगे। विधानसभा की बातें कर रहे हैं आप, विधानसभा में संगठन में मैंने कार्य किया। सर्वप्रथम मैं गो, नगर गोरक्षा प्रमुख बना था जी, तेरह साल के आयु में, मात्र तेरह साल के आयु में वो जुनून था।
आप मात्र तेरह साल का
और उसके बाद विद्यार्थी परिषद में कॉलेज के समय में सदस्य रहा और पार्टी के कार्य में हमेशा भाइयों, बड़े भाई लोग भी सभी, हम लोग शुरू से ही भाजपा में रहे हैं, तो उनके कार्य में मैं हमेशा हाथ बटाता था।
तभी
और इसके बाद एक छोटा सा बात आपको बता दूं कि क्लास सिक्स या सेवन में हम थे, उस समय हमारे यहाँ के बगल के बैरक उधर के एक बहुत ही माने बड़ी माने माने सम्मानित व्यक्ति, हाँ, जो माने इस जगह पे पूरी चर्चा, तो हम छोटे थे तो उनका नाम हमेशा सुनते थे, वो एक्सपायर कर गए थे।
व्यक्ति थे,
सुबह का टाइम पे हुआ था, तो पापा भैया लोग सब वहाँ गए हुए थे। मुझे मौका मिला, मैं स्कूल नहीं गया, छोटा था तो नहीं गया स्कूल। लेकिन दूसरे दिन जब टीचर ने मुझे स्कूल में, गुजराती स्कूल के टीचर थे खलको मैडम, मुझे हमेशा याद रहा, उन्होंने जैसे मेरा रोल नंबर लिया तो बोला अरे कल तुम क्यों नहीं आए? हम तो ये ख्वाब में थे ना कि वो बहुत प्रसिद्ध हैं, सम्मानित व्यक्ति हैं, तो जानती होंगी।
सम्मानित व्यक्ति
तो बोला कि अच्छा, तो हम बोले कि वो फलना अंकल एक्सपायर कर गए थे तो उसके चलते नहीं गए। बोले तो वो तुम्हारे कोई लगेंगे? बोले नहीं। तुम्हारे घर के बगल में? नहीं। तो, तो दूर है, मैं मेरे घर से दो तीन किलोमीटर है। तो फिर क्या मतलब है स्कूल नहीं आने का? उसी में उन्होंने मुझे मारा डस्टर से।
मार दिया,
आज के बच्चे को तो कोई मारते नहीं है, डस्टर से मारा। तो हम घर आए थे, गुस्सा से खा नहीं रहे थे, मम्मी बोली क्या हुआ नहीं, तभी हम बोले कि सबको बोलता है कोई इतना प्रसिद्ध है, इतना प्रतिष्ठित है, और कतरास में मेरे टीचर उनको नहीं जान रही। तो वो अलग विषय था कि वो उनको नहीं जान रही थी, लेकिन हम मेरे मन में बैठा और उसी वक्त मैंने निर्णय लिया कि आना मरना है, बच्चा है फिर भी कि मरते हैं, मनुष्य जन्म बहुत मुश्किल से मिला, अब मरेंगे तो कम से कम जिला भर का आदमी नहीं जाने, तो फिर मनुष्य जन्म लेना बेकार है।
बेकार है,
वो मेरा वो सोच आगे बढ़ता गया और जिस समय मैंने इसमें कदम रखा राजनीतिक जीवन में, मैंने अपना संपूर्ण जीवन समर्पित कर दिया पार्टी को, संगठन को, और उसी उद्देश्य से आज कम से कम इतना तो है कि गुड्डू घोष जिस दिन मरेगा, उस दिन एक जिला सिर्फ़ नहीं, ये पाँच राज्य जो है जहाँ जहाँ मैंने प्रवास किया है विधानसभा का कार्य को लेके, चाहे जो भी हो, जिस कार्य को लेकर प्रवास किया है, वो वहाँ पे कम से कम गुड्डू घोष को एक दिन तो सबको याद करेंगे, तो आज वो नहीं रहा।
अच्छा पार्टी के लिए आप कहाँ कहाँ ऐसे काम किए चुनावी संबंधित?
पार्टी के लिए चुनावी संबंधित मैंने बिहार, झारखंड में तो कर किया ही, बिहार और इसके बाद हम छत्तीसगढ़, आपका पंचायत चुनाव उड़ीसा में, इस बंगाल चुनाव का लास्ट एक 2021 में लोकसभा के विस्तार के रूप में था आसनसोल लोकसभा का, वहाँ तो बहुत ही कठिन विपरीत परिस्थिति में मैंने काम किया है।
आपने बिहार भी है, हाँ, ममता देवी का ज़्यादा ही।
ममता दीदी का बहुत, मैंने सिर्फ ममता दीदी हमारे यहाँ से धनबाद से मात्र 80 किलोमीटर दूरी पे है और वो वहाँ नंगा नाच है टीएमसी का कि हम बयान नहीं कर सकते हैं कि किस विपरीत परिस्थिति में। लेकिन जरा सा भी मेरे सहयोगी में थे अमित कुमार, सहयोगी में वो थे, वो भी एकदम कट्टर, एकदम हम लोग लगे रहे और लास्ट तक डटे रहे। इस
अच्छा यहाँ झारखंड के नेताओं का जितने भी हैं यहाँ पर बीजेपी के, उन लोगों का कितने क्षेत्र में जाकर प्रभारी के रूप में यहाँ चुनाव पर में कैंपेनिंग किए हैं?
एक झारखंड में हमने जैसे पहला 2014 में जब मैंने पुनकाली के रूप में निकला तो पहला स्थान मेरा गोमिया था। वहाँ पर मैं 33 साल के युद्ध चतुर राम महतो आपसी रंजिश, मैंने मतलब चाहे कुर्सी के लिए हो चाहे विधानसभा, लेकिन सबसे वरिष्ठ भाजपा के हम उनको हमेशा प्रणाम करेंगे, माननीय चतुर राम महतो जी को।
आपसी रंजिश।
उन्होंने मेरे बात पर, किसी बड़े बड़े नेता के बात पर नहीं, किसी नहीं, वो सिर्फ एक आम कार्यकर्ता जो गुड्डू घोष वहां पहुंचा था, उनके पास बैठा और बोला कि आप लोग ये रंजिश को ख़त्म करके अगर बैठते हैं तो यहाँ के गोमिया विधानसभा के कार्यकर्ता, जनता सबों की भलाई होगी।
लीडर के बाद एक आम कार्यकर्ता गुड्डू घोष।
और चतुर राम महतो जी भी और माधवलाल सिंह जी दोनों आपसी सारा चीज करके और जनता के लिए उन्होंने एक मंच पर आए और सिर्फ इस कार्यकर्ता के बात पर, कोई बहुत बड़े नेता आके मनाना ये काम वो नहीं, सिर्फ एक कार्यकर्ता के बात पर, और उनका बहुत भरपूर प्यार मिला, सहयोग मिला और वहीं से फिर हमारा।
अच्छा ये बताइए कि उसके बाद आप अपने क्षेत्र में, क्योंकि लोग आपको एक अब बाघमारा में नहीं रहे, सांसद बन गए ढुल्लू महतो जी, लेकिन यहाँ का एक बड़ा कद्दावर नेता चाहिए लोगों को, एक्सपीरियंस नेता चाहिए जो जनता को काम कर जाए।
जी।
आप कह रहे हैं कि हम मैंने बचपन से ही संघ में जुड़ा रहा, उसके बाद युवा वर्ग में छात्र राजनीति किया, छात्र के बाद अब आ, पूरे राज्य भर में कर रहा हूँ, राज्य के देश लेवल की पार्टी है और हम देश भर में काम कर रहे हैं, हमारे संगठन के साथ एक काज कर रहे हैं।
हम्म, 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 हम्म।
अब आप नेतृत्वकर्ता बनने का समय आपको आ गया है, तो लोग ये जानना चाह रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे फॉर्म भरे हैं, बहुत सारे लोग रायशुमारी में नाम आ रही है, तो आप क्या ऐसे क्षेत्र में काम किए हैं जो कि लोग आपको वोट देंगे?
मेरा क्षेत्र का काम तो हम लोग जो वोट मांगेंगे जिस वक्त, वो सिर्फ भाजपा सरकार के लिए मांगेंगे। विधायक या सांसद जो भी बनते हैं वो अलग चीज़ है, वो क्या हम काम काम क्या, जब मुझे मौका ही नहीं मिला तो मैं काम क्या करूँगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन संगठन के कार्य को मैं जहाँ किया हूँ, भरपूर काम किया हूँ।
भरपूर किया
और जब मैं चूँकि हमेशा बाघमारा विधानसभा से मैं बाहर ही रहा हूँ, हमेशा प्रवास में ही रहता था, लेकिन जब बाघमारा में रहा तो लगा कि मुझे अब यहाँ के रह के जो अब मेरा अपना स्थान है यहीं पे रह के कुछ क्षेत्र के लोगों के सेवा का भाव रहा।
अपने क्षेत्रों के लोगों का सेवा करें।
और ये तो संगठन का तय करेगी क्या मैं यहाँ का नेतृत्व कर सकूँ या ना कर सकूँ, ये तो संगठन दिल्ली नेतृत्व तय करती है।
कितने साल आपने पार्टी को दिया एक कार्यकर्ता के रूप में?
तीस साल तीस
तीस साल से पार्टी में दिया।
तीस साल से पार्टी।
कई नेता आते हैं कई पार्टी में, जब टिकट नहीं मिलती है तो दूसरे पार्टी चले जाते हैं या फिर सम्मान नहीं मिल पाती है, लेकिन आपने तीस सालों से सिर्फ एक कार्यकर्ता के तौर पर संघ के व्यक्ति होकर पूरे संगठन को मजबूत करने के लिए राज्य और देश में अपना राष्ट्र सेवा दे रहे हैं।
जी, हम लोग का ये
आपको कभी नहीं लगा कि हम किसी अन्य दल में जाके विधायक का टिकट ले लें?
नहीं नहीं, अब ये संगठन में हम लोग जब आते हैं तभी हम लोग का, हम लोग के समय में क्लियर रहता है कि मैं मैं से बड़ा संगठन, संगठन से बड़ा देश। अगर मेरी जहाँ मुझे लग रहा है यहाँ है और हमसे ज़्यादा ज़रूरत संगठन को है, तो उस काम के लिए मैं संगठन के पास खड़ा हो गया। अगर लगेगा कि संगठन से ज़्यादा ज़रूरत मुझे राष्ट्र का है तो मैं राष्ट्र के लिए पहले खड़ा होऊंगा। ये ये हम लोग का भाव रहता है। हम लोग देश के लिए सर्वोपरि मानते हैं कि राष्ट्र का ही सर्वोपरि है। राष्ट्र के लिए हम लोग को, राष्ट्र हित के लिए हम लोग को किस कार्य करना है करें।
तो दिल्ली में अभी लिस्ट जारी हो रहा है झारखंड के विधानसभा के उम्मीदवारों की, क्या लगता है अगर आपको टिकट देती है भाजपा तो आप क्या किस तरह से काम करेंगे?
भाजपा टिकट देती है, सभी सम्मानित हमारे साथीगण हैं, हमारे वरिष्ठ वरिष्ठ साथीगण जो लोग जितने भी हैं उन सब के साथ बैठकर भाजपा की एक अपने अलग रणनीति होती है। जैसे आप लोगों ने अभी हरियाणा में देखा और आपके माध्यम से मैं सभी मैंने सभी को हरियाणा की जीत पर, सनातनियों की जीत की बधाई भी देना चाहता हूँ। तो ये अपने एक तरीका होता है भाजपा का। और चूंकि मैं हमेशा चुनाव में ही रहा हूँ, प्रवास किया हूँ, तो मुझे वो पता है। और बस अब नेतृत्व का इंतज़ार है कि वो अगर टिकट देते हैं तो मैं धरती पे उतर के सारा काम को, संगठन का काम को आगे करके और अच्छे अच्छे वोटों से जीत, भाजपा को यहाँ जिताने का काम करूँगा।
काम करेंगे।
चुनाव हम लोग नहीं लड़ते हैं, चुनाव संगठन लड़ती है, संगठन के कार्यकर्ता लड़ेंगे और हम लोग सिर्फ एक माध्यम बनेंगे चेहरा की इसमें।
चलिए
लेकिन संगठन चुनाव लड़ती है और उसको कैसे जीतना और क्या जिताना यह हम लोग अपने बड़ी बात है।
चलिए, ये हैं गुड्डू घोष जी, जो कि सरल भाव से ये कह दिए कि हम चुनाव नहीं लड़ते हैं, चुनाव संगठन लड़ती है, संगठन चेहरा देती है। बाकी इनका जो आप देख ही रहे हैं कि तीस सालों से इस संगठन को, पार्टी को ये समय देते आ रहे हैं और कई कई ऐसे बड़े बड़े दिग्गज नेता हैं जिसको आपसी रंजिश को तोड़कर सबको एक करना या कैंपेनिंग, चुनाव का कैंपेनिंग करने का इन लोगों का मास्टरमाइंड इनका रहा है, जो कि आप इनके विचारों से और इनके बातों से आपने सुना। बाकी देखना होगा कि ढुल्लू महतो जी यहाँ से जाने के बाद बाघमारा का कमान कौन संभालेगा। भाजपा इन पर नजर गड़ाती है, तो क्या इस क्षेत्र में आ, किस तरह से गुड्डू घोष जी काम करेंगे, वो तो अब देखने की दिलचस्प बात होगी। बाकी समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।